बारत के सांसदिय इतिहास में एक पई वार हुआ क्योंकि सांसदिय चुनाव में लोग सभागी सीटों का बहुमत हासिल करने के बाद सांसदिय दल की मिटिन होती है और उस मिटिन में सांसदिय दल का नेता चुना जाता है सांसधिय दल का जो नेता चुना जाता है as per the provisan of the contribution जो नेता चुना जाता है पार्टी के लोग राष्टपती को चित्थी लिखते है कि हमने हमारे पार्टी का सांसधिय दल का नेता चुना है तो राष्ट पती चुने हुए सांसभी इदल के नेता को प्रधानमंत्री पत की शपद दिलाने के लिए बुलाते हैं जानुनी प्रावदम्रतारा और फिर उसको प्रधानमंत्री की शपद दिलाई जाती है इस तरह से प्रधानमंत्री पत की शपद 2014 में नरिंद्र मोदी को दिलाई गई और नरिंद्र मोदी को हैरान करने वारी बात है कि RSS के लोगों ने ऐसा नहीं किया चुनाव भोशिक होने के पहले उन्होंने नरिंद्र मोदी को PM कैंडिडेट नॉमिनिट किया BJP के लोगों को भी अथर्टी ने दि कोआ में अडवानिय और सुस्वास्वराज ने नरिंद्र मोदी का विरोध किया क्योंकि सुस्वास्वराज और नरिंद्र मोदी से जादा सीनियर लोग BJP के थे एक सिंदी था और पुरी जिन्दगी रहा इसको प्रदान मंत्री RSSS के लोगों ने वेटो पावर का इस्तवाल किया और सुस्वास्वराज और अडवानी को वेटो पावर से हटाया और हटा कर नरिंद्र मोजी को चुनाओ में वहुमत मिलने के पहले ही प्रधान मंत्री नोमिनिट किया क्यों किया? क्योंकि कॉंग्रेस का RSS के साथ लुप्त समझोता हो गया था कि दो बार हमने EVM का भोटा ला करके चुनाओ जीता दो बार दुम भोटा ला करके जीतो RSS को पहली मालुप था पहुमत मिलने वाला है इसके RSS ने और RSS के इबरामनों नरिंद्र मोजी को प्रधान मंत्री के तोर पर नोमिनिट किया तो नरिंद्र मोजी पिजड़े वर्ग का आदमी है और इसको RSS के इबरामनों ने नोमिनेट किया इस तरह से ए नरिंद्र मोजी पिजड़े वर्ग का RSS के दोरा नोमिनेट किया हुआ प्रधान मंत्री है आप लोगों को पता नहीं है जब गुजरात में नरिंद्र मोजी मुख्य मंत्री थे तो जब वो स्टेज पर गए तो नरिंद्र मोजी ने पूरा ऐसा पूरा पैर पर गिर गया हमारे उत्तर भारत में पाइलागी पंडिती का रिवाज है आपके यहां पाइलागी पंडिती का रिवाज नहीं है पंजाब में मगर आप लोगों को घुटनों को हाथ लगा ही क्या दोगे तो ये तो मुझे नहीं रखता किसे नहीं आप लोगों को पंडित ने बुलंपदाना ये आदत लगाई मगर आप लोगों को ये आदत है मुझे मेरे भुटिनों को भी बहुत सारे दोगाते हैं तो मैं उन्हटा तवाय है अरी क्या कर रहे हो बाई तो मेरे जिन्दगी मेरे आखों के सामने ही मेरे जिन्दगी का सारा मकसद फिर कर लेते हो तो तो में गुटने में हाग लगाते हो इसका कोई बिनिंग नहीं है बलकि आदमी को अपनी जो आदमी की जो कुछ है शान बान उसको आदमी अगर गिरा देता है तो फिर उसका कोई मतलब नहीं रहता है उसके जिन्दगी का कोई मतलब नहीं रहता है तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी अटल बिहारी वांच्वी के पहर पर पूरा लेड़ गया पूरा लेड़ गया दंड़वा साथ्तांग दंड़वा पूरा लेड़ गया और यो अगबार वाले हैं फोटोग्राफ वाले हैं वो उसमें अटल बिहारी का चेरा भी दिखा रहे थे अटल बिहारी का पहर भी दिखा रहे थे और पूरा लेटावा भी पूरे पूरा का पूरा लिया अच्छापा तो फोटोग्राफ वाले भी बड़ी हैरान है और फिर वहां अटल विहारी ने बयान दिया था राजधर्म का बादन करना चाहिए आख लोगोंने अख़बार में पढ़ा होगा वो उस समय का उसतारीक का बयान राजधर्म का बादन करना चाहिए नरेंद्र मोदी ने राजधर्म का पालग नहीं किया था और राजधर्म का पालग ना करने के लिए अटल विहारी को उसको बरखास्त करना चाहिए सविधान का उलंगन करने के लिए मगर जब वो पूरगपूरा सास्टांग डंडवत किया तो पंड़ी जी भूल गया बहला कि यह तो इदा शर्नागत आ गया भाई अभी शर्नागत को गोली दोड़ी मारते जिसे अमरिका में रूल है कि अगर आप हाथ खड़े कर दो तो फिर कोई गोली ने मारेगा अगर आपने दोनों हाथ पैकेट में रखे तो गैरट् Apply से आपको गोली मारेगा आपने अगर पैकेट में हाथ रखे तो पुलिस वाले ये मानते हैं कि आपके पैकेट में अदियार है पिस्टल है और निकाल कर आप मुझे गोली मारने वाले है उसके पहली गोली मारते हाथ खड़े कर दोगे आपको कोई गोली निमालेगा आप पुलिस वाला आएगा आपके हार पकड़ के पीछे बान देगा क्योंकि वहाँ आधियार खुले रुप से मिलते हैं अमरी काम इसलिए गोली है स्कूलों में भी बच्चे भी मारते रहते मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि यह जो हमारे लोगों को परधानमंत्री बनाया जाता है एक पोजीशन देते हैं पावर नहीं देते हैं हमारे लोगों को पोजीशन देते हैं पावर नहीं देते हैं क्यों ऐसा करते हैं क्योंकि राज ब्रामनों का राज ब्रामन लोग अपने हाथ में रखते हैं राज ब्रामन लोग अपने नियत्रण में रखते हैं और हमारे लोगों को दिखाने के लिए रखते हैं कि इनको हमने ब्रधान मंत्री बनाया किसी के पास कोई फैसला लेने का अधिकार नहीं होता है इसलिए सारा राज जो है वो ब्रामनों के नियंत्रण में है नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री हो गया उसने पहला फैसला किया पहला फैसला कि 52 परसें वो भी सीखी जाती आधरित गिंती नहीं होगी दूसरा भैस्ता किया 314 बच्चे I.S. I.P.S. I.R.S. परिक्षा पास किया तेरिंग भी पूरा किया पोस्टिंग नहीं दिया पिछ़़े वर्ग का कमीशन रद्द कर दिया बाज में उसको सवैधानी दर्जा देकर पास कर दिया मगर सवैधानी दर्जा तो शडूर कास कमीशन को भी है शडूर टाइप के कमीशन को भी है उनको कोई कुटा नहीं पूछता एक बैकवर क्लास के कमीशन को सवैधानी क दर्जा देने से उसका चेर्मन कला R.S.S. के लोग नोमिनिट कर देंगे तो उनको कुटा पुछने वाला है नरिंद्र बोदी ने की सरकार ने अब 2021 में जाती आदाल्ट गिंती करने का ऐलान किया 2021 में गिंती करेगा 2019 में चुनाव है और 21 में गिंती करेगा अलग बेवकुप समझता है उन्टोगों गदा समझता है इसका मतलब ये है कि तुम 19 को मुझे चुनो तु फिर 21 को करूँ अब 19 में अगर बैक पर लोगों ने चुन लिया तो बोलेगा आप करनी क्या जोचा चुनने के बाद क्योंकि 2010 में पार्रामेंट में बीजेपी ने जाती आधर्द गिंती का समर्थर किया था चौदा में उनकी सरकार आई गिंती उन्होंने की नहीं इसका मतलब दोकाद़ी की बीजेपी ने और अगर दोकाद़ी की तो ये दोकाद़ी आगे नहीं करेंगे इसकी क्या क्या रिए पहले दोकाद़ी की आगे भी करेंगे तो के बाद आदमी कर भरुसा तो किया नहीं आ चकता तो इस तरह से अगर नरेंद्र मोदी चाहिए अभी अक्टूबर मैना चल रहा नौबर, डिसमबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रील, माई, आठ मैने का समय लगभग आठ मैने का समय के सी आठ तेलंगना का मुख्यमंत्री है उसने चोवीज घंटे में सारे तेलंगना स्टेट की गिंती कर दे अगर के सी आठ मुख्यमंत्री का शौट नाम है के सी आठ चंदर सेकर राव के चंदर सेकर राव तो उसने 24 गंटे में गिंती कर दी साथ पेलंगनावी तरजी ने तो नरेंद्र बूदी के पास सारा देश का प्रमचारी अगर वो चाहेगे आट दिन में सारे देश की गिंती कर सकता है तो 2021 किस्ट रुपनी की क्या दुरूत है वो अभी कर सकता है डूमर में कर सकता है दिसमर में कर सकता है यदि उसकी तमन्ना सही है अभी कर सकता है मगर तमन्ना उसकी जूटी है धोके बाजी करने का इरादा है इसलिए कह रहा है 21 को करूद नरेंद्र बोधी ने लगवक्त साड़े चार सार हो रहे हैं एक नाया पैसार बैकवर क्लास के लोगों को बजेड में विकास के लिए दिया एक घंटे-घंटे का भाशन करता है अभी 15 अगस को तेर घंटे का भाशन किया एने उसके भाशन में विकास हो गया मगर बैकवर क्लास को विकास करने के लिए पैसा नहीं दिया भाशन में विकास कर लिया ओवी सी को विकास करने के लिए बजेड प्रवदाद नहीं किया इसका मतलब यह है बगेर पैसे से तो किसी का विकास नहीं हो सकता तो ये सारे निरने, सारे फैसले बैकवड क्लास का परधान मंत्री बैकवड क्लास के विरोध में ही कर रहा है ऐसा नहीं कहा जा सकता कि नरिंद्रमोदी को समझ में नहीं आता नरिंद्रमोदी खोथता है मन्जाबी में तो खोथा ही बोलते हैं ये तो नहीं कहा जा सकता कि नरंद्रमोदी खोटा है तो इसलिए ये इसलिए कह रहा हूँ अगर यही बात समझ नहीं है तो खोटे से खोटा अगर में ढूंड़ लो मंजाब और उसके हाथ में कुलाडी दो और कहो ये बाया पर एक कुलाडी से कार दो वो आदमी क्या कहेगा बोलेगा खोटा जरूर हो इतना खोटा नहीं हो कि अपने ही हाथ से अपना पाहिर काट दो खोटा जरूर हो इतना खोटा नहीं हो कि अपने हाथ से अपना पाहिर काट दूगा तो अगर खोटे को इतनी अकल है तो नरिंद्रमोदी को अकल नहीं है ऐसे कैसे कहा सकता नरिंद्रमोदी के पास भी अकल है और अगर अकल है तो अपने ही लोगों के गरोध में फैसले हो नहीं कर सकता और अगर कर दिया तो इसका मतलब यह है कि फैसले कोई और कर रहा है और प्रचार किसी और के नाम पर हो रहा है तो कौन फैसले कर रहा है क्योंकि नरिंद्र मोदी नोमिनेटेड प्राइम मिनिस्टर है तो जिसकी सत्ता है वो ब्रामन है ब्रामन फैसले कर रहे है और नरिंद्र मोदी के नाम पर पचार में लाया जा रहा है इसलिए ये बात मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये ब्रामनों की वास्ट तवीक सरथा है देश पर कबज़ा उन्होंने किया हुआ है और दिखाने के लिए मनमोहनसीट को दिखाया जाता है दिखाने के लिए ननत्रमोदी को बिछड़ेवर को दिखाया जाता है यदि हम लोगों ने ब्रामनों को विदेशी भोशित नहीं किया होता और सारे देज़ बर में परचार नहीं किया होता तो ब्रामन दोग अपने पार्टी का प्रधान मंत्री ब्रामनों को ही बनाते वो तो हमारी वज़े से संकड में भसे हुए है वामन में इस्राम की वज़े से संगड में भसे हुए है कि अगर ब्रामन को प्रथान मंत्री बना दिया तो वामन में इस्राम की बाद भारत के लोग जड़ी समझ जाएंगे यहां यह वामन में इस्राम बोलता है यही से अगर ब्रामन को प्रथान मंत्री बना दिया वे तो वामन में श्राम बोलता है यही बात सही कि सारा कप्जा ब्रामनों ने कर दिया है इस वज़े से ए लोग ब्रामन की वज़ार मनमोहंसिक को और नरिंद्र मोधी को यह सारा का सारा माम लाग कर रहे है इसलिए डॉक्टर साथ उसको थोड़ा और पचास मिली बिला दे तो निन्द जल्दी आ जाए तो इस तरह से ये जो परिस्टिती है ब्रामिनों ने भारत पर कब जा करने की इसका सबूत दे रहा हूँ इस सबूत हमको समझने के लिए उधारत दे रहा हूँ तो आपको पता चले साथियो इन लोगों ने ब्रामन राज इस्तापित कर दिया इसका और एक भायानिक सबूत आपको देना चाहता रूलिंग पार्टी ब्रामनों की है अपोजिशन पार्टी भी ब्रामनों की है थर्ड अपोजिशन भी ब्रामनों की है फोर्ट अपोजिशन भी ब्रामनों की है फिप्ट अपोजिशन भी ब्रामनों की है पाच-पाच नेस्टन लेवल की पार्टियां गेले ब्रामनों की है पाच-पाच ब्रामनों की पार्टियां होने के बावजूद भी ब्रामनों क तो संतुष्टी नहीं है उन्होंने बहिंजी के भस्ताचार के मामले उजागर करके बहिंजी को कहा कि आप हमारे पास पांच नैशनल लेवल की ब्रामनों की पार्टिया है आपकी पार्टी ही बहुजनों की पार्टी है मगर आपको भी ब्रामनों का काम करना होगा या तो जेल में जाना होगा आपको चुनना है क्या करना है आपको जेल में जाना है हमें कोई ज़्यादा इतराज नहीं है और आप हर सेशन में पार्लामेंट बंद करता है यह जो केसी आर है उसके छे मिम्बर पार्लामेंट थे य एक दिन, दो दिन, चाहर दिन, बंदर रहा है, एक दिन भी फार्वाइन बन नहीं है। देड़ परसेंट मान लेता हूँ, तो देड़ परसेंट आप बोल रहे हैं बढ़ाद कोई बात नहीं है, तो देड़ परसेंट तक नीचे आगया और हमने तो देड़ परसेंट नहीं बनाया। फजी पर्से बनाया और यह जो ँड़ पर्सेंट बनाया इसके लिए बॉलीस यह है कि एकिस मेंबर पार्लामेंट ने एक दिन भी हमारे ओंपर विरोध में पार्लामेंट म्यावधी ने बना। कि एक दिन मैं अगर भाइना मेरन में थो ही इसके लिए और येखियों पर उर्पर येख्यों पर्रामिप के विरोद के इक दिने पर पॉज़ में थे अगर भाइützen को काublिख से अदिए इसके एंदर ही सेशन में इन या दोरी पर्रामिंट बता है मायावती हमारी लड़ाई पार्लामेंट में लड़ रही है मगर ब्रामनों ने माय वदी कोई सतीज मिला को तो मिलने से हमारी कोई समझ्या का हद तो होता नहीं है मेरे कहने का मतलब यह है कि पांच पांच नेशनल लेवल की पार्टी आप रामनों की है रूलिंग पार्डी व्रामनों की आपोजिशन पार्डी व्रामनों की तो हमारी एद आपी समच्छा समस्द में उठाई नहीं जाती बोली नहीं जाती नियंत्रन कितना? और नियंत्रिद नियंत्रन Uncontrolled, controlled अने इतना control उनों ने स्थापित कर दिया सारी सत्ता पर स्थापित कर दिया इसका परणाम ये हुआ कि सभिधान को उनोंने से दसाइट कर दिया और मनुस्मूती का राज परदे के पीछे से चालू कर दिया आप लोग सोचते हो कि अगले साल BJP का चुनाव आने के बाद मनस्मूती लागू हो जाएगी खलत सोचते हो मनस्मूती का राज चालू हो गया है प्रामंद राज स्टापित हो गया है 2009 के चुनाव में 375 सीटों पर ब्रामनों के पार्टी का कपज़ा था 2014 के चुनाओं में 411 सीटों पर ब्रामनों के पार्टी का कपज़ा है कारिय अपारिका में IAS IPS IRS 79.2% यह असी परसेंट Administrative Officer पर ब्रामन और तस्वमुचे जाती का कपज़ा है A.C.S.P. O.B.C. और Minority के जो अधिकारी है वो अधिकारी भी पंडी जी को नाराज किये बगेर हमारे विरोग में काम करते है वो व्यवार में जो 80% है वो व्यवार में 10% पर जातन पर कपज़ा है तीसरा है चुडी सीरी 97% High Court और Supreme Court के जजेश पर उनका कपज़ा है और जो मेडिया है चार प्रकार का Electronic मेडिया Print मेडिया Traditional मेडिया Hocal मेडिया सारा मेडिया ब्रामनों के नियंत्रण में है योगेंत्रयादों का नाम सुना होगा 97% बत्रकार दिल्ली में ब्रामन अंत्रस्व उचे जाती के संख्या उसने रिसर्च में बताई थी इसका मतलब ये है सारा मेडिया उनके कपज़े में तो लोगतंत्र के चारों मीलर पर उनका कपज़ा है कपज़ा कर दिया है इसका मतलब है लोगतंत्र खप्न कर दिया गया है और लोगतंत्र को ब्रामन तंत्र में रुपांतरित कर दिया है लोगतंत्र से लोग गायब लोगतंत्र से लोग को गायब कर दिया अभी तंत्र बचा हुआ है और तंत्र पर ब्रामन का कपज़ा है इसलिए जो पटवारी से लेकर राख्टपती तक का जो तंत्र है वो सारा हमारे विरोध में काम करता है उली चौकी के इंचार्ज के पास अगर आप यवायर दाखल करने के लिए जाओ आपका यवायर दाखल नहीं होता सिखों के लोगों ने गुरुगरंण साफ यवी के विरोध में प्रोटेस्ट किया उनको गोली से मार दिया देखने वादों ने नाम के साथ बताया जस्टिस रनजी सिंग कमीशन ने बताया फलाने आद्मी ने यादेश दिया फलाने पुलिस वालों ने गोलिया चलाई बलाने लोगों ने आखों से देखा सारा का सारा रिपोर्ट जस्टिस रंडिस सिंग कमिशन ने सबूतों के साथ रिपोर्ट में दिया रिपोर्ट देने के बार कैप्टन जो आख के प्रदेश वा मुख्यमंत्री है उसने हाइकोर्ट के जैज की जो इनक्वारी का रिपोर्ट है हाइकोर्ट के जैज के इनक्वारी की इनक्वारी पुलिस वालों से शुरू करवा दी एहरान करने की बात है कि जैज के इनक्वारी की इनक्वारी पुलिस वाला के से कर चकता है या तो कैप्टन खोता है या तो हम कोते कोई पत्रकार है तो मेरी आवाद पोचा दो भाइवाद है कि वामन में श्राम महाराष्टा से आकर आपको कोता बोट रहे है वो भी मुझे हरेश कर वे तो फुड़ा मेरा काम आगे बढ़ जाए पंजाब में भी फुड़ा उबार साथियो मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको समझ में आ जाए हाई पोट के जज़ की इनक्वाइरी की इनक्वाइरी नहीं की जा ज़कती मगर कैप्टन की मजबूरी है क्या मजबूरी है कैप्टन जिस पार्टी का मुख्यमंत्री है वो पार्टी सीखोंगी नहीं है वो पार्टी प्रामनों की है प्रामनों के पार्टी का मुख्यमंत्री बन कर प्रामनों की ही विरोध में कैप्टन फैसला नहीं कर सकता अगर कैप्टन ने फैसला कर दिया दो तीन मैने में कॉंग्रेस उसको हटा देगे एक कैप्टन को भी मत कैप्टन को क्यूं मालूम है क्योंकि कॉंग्रेस ने ऐसे बहुत लोगों को मुख्यमंत्री बनाया और बहुत लोगों को माले महरास्टा का किसरा है विलाश्राम देष मुख्यमंत्री बनाया फिर कुछ दिन के बाद उसको मेशेज आया दिल्ले में आपको बनाया сонिया के बास सोनिया ने उसको कहा अहमत पटेल मेरा पॉलिटिकल एडवाइजर है उसको मिल तो वो पॉलिटिकल एडवाइजर अहमत पटेल को मिला अहमत पटेल में विलासराव को कहा विलासराव जी आपको मुख्यमंत्री जब हमने बनाया था तो आपको हमने पूछा था आप मुख्य मंत्री बनना चाहते हो हमने पूछा था पूछा था फिर भी हमने आपको मुख्य मंत्री बनाय था पिर अब ऐसा करो इस्तिफा दे क्योंकि जब हमने आपको मुख्य मंत्री बनाने के पहले नहीं पूछा तो अब हम आपको कह रहे हैं इस्तिफा दे दो तो हम आपको पूछेंगे दूए कि क्यों इस्तिफा देना चाहिए अब इस्तिफा दे दो और अगबार वाले बाहर पूछेंगे कि क्यों इस्तिफा दिया या क्यों इस्तिफा मांगा हाई कमार्ड ने कोई पूछे पत्रकार तो उनको कहना हम कांग्रेस के निस्क्रामंत सेवक है उन्होंने आदे दिया था मुख्यमंत्री बनो बन गए थे अब उन्होंने आदे दिया खाली करो खाली कर दिया उन्हों सेवक है ये कहानी है तो ये कहानी कैप्टन साब को मालूँ और इसी लिए कैप्टन साब ने सारे सभूतों के साथ रिपोर्ट देने के बाद भी कोई फैसला नहीं किया उधारण के लिए बता रहा हूँ तो ये जो परस्थिती है ये सारे गवाव सारे सभूत इस बात को सिद्ध करते हैं कि ब्रामन राज इस्तापित कर दिया गया रुलिंपार्टी ब्रामनों की अपोजिशन पार्टी ब्रामनों की सारा राज ब्रामनों का अब जब सारा राज ही ब्रामनों का है तो सभी दान पर अमल कर नहीं की जुरूत है सभी दान पर अमल कर नहीं की जुरूत क्या है वो तो मनुस्मूती का राज चालू कर दिया सारा का सारा राज जब रामों का है तो मनुस्मूती का राज उन्होंने लाजू कर दिया आप लोग सोचते हैं कि बात में आने वारा रहे आज चुका है इस उसरा डाटा बता रहा हूँ आपको कोई बताने वारा नहीं है इसलिए इसमें परिवर्तन करना होगा रस्तितिया जडील है परिवर्तन करना होगा परिवर्तन करने के लिए कि हमारे पास पाकश है इस सकती चाहिए ब्रामनों हमें शहहजार जाती के टुटों में बाता बाते हुए लोगों को जगाना होगा और जगे हुए लोगों को जोड़ना होगा जोड़े हुए लोगों की शक्ति निर्मान करनी होगी और शक्ति का उपयोग उपयोग करना होगा ये करना होगा तब जाकर ये परिवर्तन हो सकता है जब हमने परिवर्तन यात्रा निकाली तो हम जानते थे कि भारत में आजाद भारत में किसी भी मजलूम ने, किसी से रुड़कास ने, किसी कटगंती के लोगों ने, किसी पिछड़े बर के लोगों ने, इस तरह की राष्टी, इस तरह की कोई परिवन तन्यात्रा नहीं निकाली, हमारे अलाव, हमने क्यों निकाली, क्योंकि हमारे पास 31 राज़ों में संगड़न है 549 किरों में संगड़न है 35,000 तैसिरों में संगड़न है 22,000 ब्रॉक में संगड़न है 13,000 गाओं में संगड़न है पिछले साल 17 करोड रुपया सारे देजभर में लोगों से निदी संकरित किया अरिसान दुनन को राष्ट व्यापी आंदुनन में रुपांतरित करने के लिए खर्चा किया अनुभव नहीं था परिवर्तन यात्रा का महारास्ता में बयारिस डिगरी सेल्ट सेज गर्मी में अड़तालिस डिगरी सेल्ट सेज तक गर्मी बड़ी परिवर्तन यात्रा निकाली वहां के लोगों ने सवेरे नास्ते का दोपे में खाने का रात में खाने सोने का प्रबंद किया गारियों के तेल का प्रबंद किया कारे क्रमों का नियोजन किया प्रभुगंडा किया प्रचार किया सारा का सारा खर्चा लोगों ने उठाया उपर से 42 दिन में मुझे महारास्ता में 45 लाग रुपए का नीदी दिया हम इसलिए निकाल पा रहे हैं को हमारे पास बहुत बड़ा संगटन है 31 राज्यों में फैला हुआ संगटन है यह कोई है रहा है रहा है नत्तु है रहा का मामला नहीं है हमारे अपनी संगटन की इतनी बड़ी ताकत है जब गाशिराम जी ने बहुजंग समाज पार्टी बनाई थी 84 में तो 13 स्टेट में 140 जीलों में केवल बांसिप संगटन था अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो अभी आने वाले समय में 2024 तर हम लोग इन लोगों की इड से इड बजा लेगा 2024 गाशिराम जी का सिद्धान था एक इड का जवाब दो पत्थर से गाशिराम जी की बोली थी है एक इड का जवाब दो पत्थर से ने तो एक पुरानी कहावत थी एक इड का जवाब इड का जवाब इड से बरभरे रट पसा इड का जवाब इड से गाशिराम जी ने उसको बदल दिया एक इड का जवाब दो पत्थर से तो हम लोग उसी के दो हजार 24 तक तैयारी कर रहे है एड का जवाब उनको दो पत्थर से देंगे और इस लाइब बनेंगे इस तरह की तैयारी कर रहे है और ये तैयारी करने के लिए पंजाब में, कई जेलों में हमारा एक भी आदमी नहीं था, हर जगां हमारा स्वागद हुए, हर जगां हम लोगों को गुर्धवारे में या घाउं में या बलोट में लोगों ने स्वागद किया, साथ से योगतिया, भोजन का प्रबंद किया तो मैं ऐसा मानता हूँ कि लोग चाहते हैं इस तरह का परिवर्तन हो इसलिए परिवर्तन यात्रा निकाली गई है आने वाले समय में ये परिवर्तन यात्रा लगातार चलती रहेगी झाले परिवर्तन हो आने बत्रा निके परिवर्तन का याध Pak कि अब्लवर उavez realD में वारे से या है ये का याले उनान ये बत्मने ये का बिवर्तन हो इसा हुआ इस है झाल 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 करना झाल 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 मार्न झाल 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 है? झाल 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 कि झाल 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 याल झाल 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 झाल